हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Technicalpravachan में। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि डीआरडीओ का जो है दोस्तों फॉर्म अप्लाई हो रहा है और यहाँ पे आईटीआई एंड डिप्लोमा लेवल के और बीएससी लेवल पे जो है दोस्तों बहुत सारी वैकेंसीज आ चुकी थी, 1900 प्लस वैकेंसी आई। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जिसमें कि टोटल लगभग 900 पोस्टें लगभग जो है दोस्तों ऑल ओवर जो है इंडिया में आईटीआई लेवल पे आ चुकी हैं और उसमें बहुत सारे ऑल ओवर मतलब कि जितने सारे बहुत सारे ट्रेड हैं उसमें से काफ़ी जो है पोस्टें यहाँ पे आ चुकी हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि डीआरडीओ के जो है कि सेट वन सेट टू के नाम से मैंने आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक्स और रेडियो टीवी मैकेनिक और रेडार मैकेनिक बाकी इलेक्ट्रीशियन से संबंधित जो है कि दो सेट मैं अपलोड कर चुका हूं। ये तीसरा सेट फ्रेंड्स ये जो है कि आपको जो है कि ये वेल्डर से रिलेटेड मिल रहा है। और फ्रेंड्स मेरे पास जितने भी मतलब ट्रेड हैं मैं कोशिश करूँगा सबके लिए जो है दोस्तों क्वेश्चन के सेट अलग अलग स्पेसिफिकेशन जो जो ट्रेड हैं सबके लिए लेके आया हूँ। हालाँकि दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि B R O, sorry DRDO में जो है कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे पूछे जाते हैं, बिल्कुल ट्रेड से स्पेसिफाइड नहीं रहते हैं दोस्तों, कभी-कभी अलाइड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है मिक्सअप। तो फ्रेंड्स मेरा यही है कि मैं आप लोगों को 30 से 40 सेट कम से कम जो है कि प्रोवाइड करा पाऊँ, जिससे कि आप लोग जो है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है क्वेश्चन सीरीज़ को देख पाएँ और जो है दोस्तों अच्छे से प्रिपरेशन करें। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि ये जो डीआरडीओ का फॉर्म भरा जा रहा है मेल और फीमेल, यानी कि जो भी कैंडिडेट्स जो मेल हैं जो मेरे वीडियो को वॉच कर रहे हैं या जो फी-, जो भी जो है कि यहाँ पे बहन बेटियाँ जो है कि अपना फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी ये वीडियोस हैं, क्योंकि यहाँ पे वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। वैसे देखा जाए फ्रेंड्स तो मैक्सिमम जो आईटीआई के इस्टेब्लिशमेंट हैं, मैं आपको बता दूं वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन बात करना बहुत ज़रूरी है। मैक्सिमम जो आईटीआई के ऑर्गेनाइजेशन है जो या फिर आईटीआई लेवल पे जो वैकेंसीज आती हैं तो उसमें फीमेल कैंडिडेट्स को बाहर कर दिया जाता है, उसमें not eligible कर दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। डीआरडीओ में जो है दोस्तों यहाँ पे कॉमन दोनों तरफ के जेंडरों को लिया जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी बातें हैं। तो फ्रेंड्स ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे हम लोग चलते हैं क्वेश्चन के पॉइंट पे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए फटाफट देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं और ये स्पेशली वेल्डर के लिए है। तो निम्नलिखित प्रश्नों में से चार विकल्प दिए गए हैं, एक सही है, सब सही विकल्प का चुनाव करना है। धातुएँ प्रकृति में किस रूप में मिलते हैं? तो दोस्तों खनिज के रूप में मिलती है। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि चार ऑप्शन दिए हुए हैं, लेकिन हम लोग टाइम बचाने के लिए फटाफट कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी क्वेश्चन और उसके जो है कि एक जो आंसर है उसको रीड करते चलेंगे हम लोग, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या सभी प्रकार की वेल्डिंग में फिलर मेटल का प्रयोग की आवश्यकता होती है? तो बिल्कुल नहीं होती है। यहाँ पे सभी प्रकार के वेल्डिंग में फिलर मेटल की आवश्यकता नहीं होती है, कहीं कहीं होती है, ठीक है। तो ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, धातुओं को जोड़ने की महत्वपूर्ण विधि निम्नलिखित में से कौन सी है? तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं फटाफट।
धातुओं को जोड़ने की निम्नलिखित में से महत्वपूर्ण विधि यहाँ पे देखेंगे तो पहला है रिबिटों की सहायता से जोड़ना, पेचों से जोड़ना, टाके से जोड़ना, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पे धातुओं से जोड़ने की जो महत्वपूर्ण विधि है वो उपयुक्त सभी है, यानी कि रिबिट, पेच और टाके तीनों से जोड़ सकते हैं। बाकी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बिल्डिंग में लगे जोड़ों की विशेषता निम्नलिखित में से कौन है? तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि अस्थायी, पक्का, मजबूत, तो ये दोस्तों सभी हैं, ठीक है। और आप ये वीडियो फ्रेंड्स देख रहे हैं Technical Pravachan पे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को पहली बार वॉच करना है तो Subscribe जरूर करिए। और ये फ्रेंड्स क्वेश्चन जो सीरीज़ हैं, क्वेश्चन सीरीजों की संख्या यहाँ पे मैं बता दूँ आपको, हर सेट में जो है कि लगभग सौ क्वेश्चन या उससे प्लस क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन या उससे प्लस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो आपके क्वेश्चन सीरीज़ की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाने वाली है कुछ दिन बाद। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सोल्डर का गलनांक निम्नलिखित में से कितना होता है? तो दोस्तों सोल्डर का गलनांक यहाँ पे देख सकते हैं 300 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे, स्पेल्टर। तो दोस्तों स्पेल स्प्लेटर स्पेलेटर सॉरी एक मिनट दोस्तों देखते हैं। हाँ तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग देखते हैं स्पेलेटर जो है का गलनांक निम्नलिखित में से कितना होता है? तो यहाँ पे फिर देख सकते हैं दोस्तों 500 डिग्री होता है। तो 500 डिग्री सेल्सियस जो है स्पेलेटर का गलनांक होता है। और यहाँ पे फ्रेंड्स दुर्घटना का मुख्य कारण क्या होता है? तो फ्रेंड्स लापरवाही का परिणाम होता है। क्या होता है? दुर्घटना का मुख्य कारण लापरवाही के वजह से दुर्घटना होती है। बाकी दोस्तों यहाँ पे सात क्वेश्चन हो गए, हम लोग तुरंत चलते हैं आठवें क्वेश्चन पे। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों जोड़ने वाली वस्तुओं के आधार पर वेल्डिंग कौन-कौन से प्रकार की होती हैं? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। तो दोस्तों जोड़ने के वस्तुओं के आधार पर वेल्डिंग दोनों प्रकार की होती है, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, ए एवं बी दोनों। फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की विद्युत चाप का तापक्रम कितना होता है? तो दोस्तों विद्युत चाप का यानी कि विद्युत चाप का तापक्रम दोस्तों यहाँ पे सैंतीस डिग्री सेल्सियस से लेकर के चार हज़ार डिग्री सेल्सियस तक होता है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना है सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर के चार हज़ार डिग्री सेल्सियस तक जो है कि विद्युत आग का टेम्परेचर होता है। बाकी दोस्तों हम लोग फटाफट देख लेते हैं फोर्ज वेल्डिंग में तापक्रम कितना होता है। तो फोर्ज वेल्डिंग में ताप तापक्रम दोस्तों जो है कि बारह सौ डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। बाकी दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चनों की संख्या बहुत ज़्यादा है, फटाफट चलेंगे। इस तथ्य का ज्ञान वैज्ञानिकों को कब हो चुका था कि ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैसों को परस्पर मिलाकर जलाने से एक ऐसी ज्वाला उत्पन्न होती है जिसका तापक्रम इकतीस सौ चालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। तो ये दोस्तों इसका आंसर है, ये अठारह सौ पंचानवे में पता चल गया था, ठीक है। बाकी दोस्तों हम लोग जो है कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र है, तो कभी-कभी पूछ सकता है, तो सी टू एच टू जो है कि यहाँ पे एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलेंगे, उच्च दाब गैस वेल्डिंग में एसिटिलीन गैस सिलेंडर में उपयोग की जाने वाली गैस का दबाव कितना होता है? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह दशमलव पाँच किग्रा पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, ठीक है दोस्तों, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है उच्च गैस बिल्डिंग में जो है कि एसिटिलीन गैस सिलेंडर उपयोग की जाने वाली गैस का दाब कितना होता है दोस्तों? पंद्रह दशमलव पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वेल्डर में बिजली का उपयोग कब शुरू हुआ? तो दोस्तों वेल्डर में बिजली का उपयोग उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में शुरू हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स हम लोग चलेंगे, कार्बन के आग को पूर्ण रूप से काम में लाने योग्य किसने बनाया था? तो एम वी वर्नाडीज ने जो है कि यहाँ पे कार्बन के आर्क को पूर्ण रूप से काम में लाने योग्य बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कोटेड इलेक्ट्रोड्स के उपयोगों का संबंध कब जो है कि शुरू हुआ? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार प्रश्न को फिर से देखेंगे, कोटेड इलेक्ट्रोड्स के उपयोगों के संबंध में प्रयोग कब शुरू हुआ? तो 1912 ईस्वी में हुआ, ठीक है दोस्तों। बाकी दोस्तों हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डायनेमो की खोज कब हुई? तो फ्रेंड्स कभी-कभी जो है कि यहाँ पे स्पेसिफाइड ट्रेड से अलग क्वेश्चंस भी घुस जाते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं डायनेमो की खोज कब हुई, तो अठारहवीं शताब्दी में हुई। बाकी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कार्बन आग द्वारा निम्नलिखित में से किन धातुओं को वेल्ड किया जाता है? तो यहाँ पे कास्ट आयरन को, तांबा को, एल्युमिनियम को, यानी कि तीनों को वेल्ड किया जाता है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, पानी में ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है? तो दोस्तों पानी में ऑक्सीजन की मात्रा जो है कि भार के आधार पर नब्बे प्रतिशत है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों हम लोग देखेंगे यहाँ पे, तो धरती पर ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है दोस्तों? तो यहाँ पे दोस्तों धरती पर ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग दोस्तों बीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट, दस परसेंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मुझे लगता है बीस परसेंट होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, औद्योगिक उपयोग के लिए ऑक्सीजन की तैयारी कब शुरू हुई? तो दोस्तों औद्योगिक उपयोग के लिए ऑक्सीजन की तैयारी दोस्तों यहाँ पे जो है देख तक देख सकते हैं अठारह सौ बानवे ईस्वी में हुई। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर बाईस पे चलेंगे, तो ऑक्सीजन कितने डिग्री पर तरल अवस्था में आती है? तो दोस्तों ऑक्सीजन एक सौ अठारह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर जो है कि इक्यावन किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर आ जाती है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, बीस डिग्री सेल्सियस तथा सात सौ साठ एम एम पारे के दबाव पर ऑक्सीजन का भार कितना होता है? तो बीस के जी होता है। कितना होता है दोस्तों? बीस के जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे दोस्तों, हम लोग फटाफट देख लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखेंगे हम लोग दो सौ अठारह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस सात सौ उनहत्तर एम एम पारे पर जमकर ऑक्सीजन के रवे क्रिस्टल कौन से रंग में बनते हैं? तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों नीले रंग में हो जाते हैं, ठीक है। ध्यान रखने वाला क्वेश्चन है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे एसिटिलीन का फार्मूला निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ऊपर हम लोग देखे थे, तो एसिटिलीन का फार्मूला जो है दोस्तों यहाँ पे सी फोर एच टू, ठीक है। बाकी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सी टू एच टू होना चाहिए था। और यहाँ पे दोस्तों एसिटिलीन के विषय में मनुष्य को कब पता चला था? तो 1836 ईस्वी में पता चला था। बाकी दोस्तों हम लोग क्वेश्चन 27 देखेंगे, एसिटिलीन कैसे बनाई जाती है? तो दोस्तों कैल्शियम कार्बाइड प्लस पानी की क्रिया के द्वारा एसिटिलीन बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एसिटिलीन की आग को कैसे बुझाते हैं? तो दोस्तों रेत व आग बुझाने वाले यंत्र से जो है कि एसिटिलीन की आग को बुझा सकते हैं। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, विद्युत चाप के प्रभावहीन हाइड्रोजन तथा कार्बन के मिलने से कौन सी गैसें बनती हैं? तो एसिटिलीन, मीथेन, ईथेन, ये उपयुक्त तीनों गैसें बन सकती हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे फटाफट, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है दोस्तों कहाँ कहाँ उपयोगी होता है? तो ये सफ़ेदी के लिए और खाद डालने के लिए दोनों जगह पे उपयोगी होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। बाकी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एसिटिलीन गैस में गैस का अधिकतम दबाव कितना होता है? तो दो के जी होता है। ठीक है दोस्तों, कितना होता है? दो के जी होता है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यहाँ पे देख लेते हैं एसिटिलीन गैस कितने तापक्रम पर ठोस अवस्था में आ जाता है? तो दोस्तों पचासी डिग्री सेल्सियस पे जो है कि एसिटिलीन जो है कि ठोस तापक्रम में आ जाता है। बाकी दोस्तों हम लोग यहाँ पे देखेंगे आग से एसिटिलीन की ज्वाले का जो है कि टेम्परेचर कितना होता है? तो लगभग छत्तीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। कितना दोस्तों? छत्तीस सौ डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, तो यहाँ पे आग से एसिटिलीन ज्वाला किस काम के में आती है? तो वेल्डिंग, वेल्डिंग के लिए काम में आती है फ्रेंड्स। बाकी हम लोग जो है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, एसिटिलीन सिलेंडर में गैस का दबाव कितना किलोग्राम वर्ग प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है? तो पंद्रह के जी पर प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है, देख सकते हैं। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या हाइड्रोजन ज्वलनशील गैस है? तो हाँ बिल्कुल हाइड्रोजन एक ज्वलनशील गैस है। ठीक है, बाकी दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ऑक्सी हाइड्रोजन ज्वाला का तापमान कितना होता है? तो लगभग चौबीस डिग्री सेल चौबीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, हवा हाइड्रोजन से कितनी हल्की होती है? तो हवा हाइड्रोजन से दोस्तों यहाँ पे चौदह दशमलव तीन सात गुना हल्की होती है। ठीक है, बाकी हाइड्रोजन कितने तापमान पर तरल बन जाता है? तो दोस्तों हाइड्रोजन जो है कि दो सौ बावन दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पे तरल बन जाता है। और यहाँ पे दोस्तों हाइड्रोजन कितने तापमान पर ठोस अवस्था में बदल जाता है? तो दो सौ सत्तावन दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस पे ठोस अवस्था में बन जाता है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, साधारण आकार के सिलेंडर में हाइड्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो पाँच दशमलव पाँच घन मीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, रिटार्ड गैस तेल को रिटार्ड में कितने तापमान पर गर्म करने से प्राप्त होती है? तो सात सौ बीस से सात सौ चालीस डिग्री सेल्सियस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एक किग्रा फ्यूल ऑयल से कितने घन मीटर रिटार्ड गैस बनती है? तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव से जीरो पॉइंट फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वायु में आर्गन की मात्रा कितनी है? तो दोस्तों वायु में आर्गन की मात्रा भार का वन पॉइंट थ्री परसेंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, देखते हैं फटाफट। यहाँ पे देख सकते हैं आर्गन का जो है दोस्तों यहाँ पे उबलांक कितना होता है? तो यहाँ पे देख सकते हैं आर्गन का उबलांक जो है एक सौ पचासी दशमलव सात डिग्री सेल्सियस। वेल्डिंग के लिए आर्गन में कितनी परसेंट ऑक्सीजन मिलाई जाती है? तो दोस्तों वेल्डिंग के लिए आर्गन में जो है कि एक से पाँच परसेंट तक ऑक्सीजन मिलाई जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हीलियम का उबलने का तापमान कितना होता है? तो हीलियम का उबलने का बॉइलिंग पॉइंट है दोस्तों कितना, चार सौ बावन फारेनहाइट है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग कैसा होता है? तो दोस्तों ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग जो है कि ब्लैक होता है। बाकी ऑक्सीजन सिलेंडर की चूड़ियाँ किस हाथ की होती हैं? दाहिने हाथ की होती हैं। ठीक है, बाकी फ्रेंड्स हम लोग फटाफट देख लेते हैं आगे एसिटिलीन सिलेंडर का रंग कैसा होता है, तो लाल होता है। कैसा होता है दोस्तों? लाल कलर होता है। बाकी यहाँ पे देखेंगे एसिटिलीन सिलेंडर की चूड़ियाँ किस हाथ की होती हैं? बाएं हाथ की होती हैं। और यहाँ पे हाई प्रेशर गेज कितने किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर तक प्रेशर पड़ सकती है? तो दोस्तों 300 जो है कि किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर तक जो है कि यहाँ पे हाई प्रेशर गेज प्रेशर पड़ पड़ सकती है, ठीक है। लो प्रेशर गेज कितने किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर तक प्रेशर पड़ सकती है? तो 50 केजी प्रति वर्ग यानी कि केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक जो है कि ये प्रेशर को पड़ सकती है। बाकी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे होज पाइप कम से कम लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों होज पाइप की कम से कम लंबाई 5 मीटर की होनी चाहिए। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देखेंगे आखिरी क्वेश्चन है, एसिटिलीन एवं ऑक्सीजन किस अनुपात में उपयोग की जाती हैं? तो दोस्त देख सकते हैं दोस्तों एसिटिलीन एवं ऑक्सीजन जो है हमारा एक संबंध है, एक के अनुपात में जो है कि उपयोग की जाती हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। तो ये रहा क्वेश्चन दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट के साथ। Thank you.